धनुष कमजोर हो तो उस पे ज्यादा तीर मत तानो, है ताकत बाजुओं में क्या, इसे भी आप पहचानो।
क्या बात है,
हाँ।
चुनौती आपकी गुजरात में जाकर हराएंगे, ये भोलापन है या बड़बोलापन ये आप ही जानो।
क्या बात है भाई, वाह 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 वाह,
ये भोलापन है।
ये भोलापन है, भोलापन कंफर्म।
या बड़ बोला, वाह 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 दिनेश भाई वाह, क्या
और कभी एक देखना गौरव भाई, समय की मांग है भरना है सागर अपनी गागर में, समय की मांग है तुमको खिलाने फूल पतझर में।
बहुत बढ़िया दादा,
उठाया जैसे ही बल्ला मचाया धर्म का हल्ला, तुम उनकी पिच पे जाकर खेलने लगते हो पल भर में, तुम उनकी पिच पे जाकर खेलने,
खेलने
बहुत
यही तो चाह रहे हैं कि आप
लगते
बढ़िया भाई साहब, बहुत अच्छा है दिनेश भैया, बहुत बढ़िया।
इस पर बोलो, समझ में आ गया, मत बोलिए उनकी, मत खेलिए उनकी पिच पर। और अंतिम बात कहना चाहता हूं, बड़ा इंसान वो जिसका बड़ा बस कर्म होता है, बड़ी वो बात जिसमें एक बड़ा बस मर्म होता है।
मर्म होता है,
कसा जब तंज बिरला पे तो इतना ध्यान रखना था, बड़ों का मान रखना तो सभी का धर्म
बहुत बढ़िया,
क्या बात है भाई, वाह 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 वाह,
होता है, बड़ों का मान रखना
बहुत
बहुत अच्छे दिनेश
तो
अच्छा भाई साहब।
भाई, वाह वाह वाह, क्या कहने दिनेश भाई, वाह वाह।
सभी का धर्म होता है।
ये बताइए, ये नहीं, ये बताइए, आप गुजरात में जाकर जीतेंगे, ये आप ये ऐसी बातें करने का क्या फायदा? आपको नहीं दिखता कि ये अभी तो दिख ही नहीं रहा वहां पे, एक मुश्किल से सीट जीती आपने।
गुजरात की जनता त्रस्त है इन लोगों से, ये लोगों के कार्य व्यवहार।
अच्छा चलो, दिल्ली का इनको इन दिल्ली का बता दीजिए, ये तो सातों हर बार जीते जा रहे हैं, अब क्या करेंगे अगली बार?
तीन बार हो गया।
दिल्ली, दिल्ली में विधानसभा में आपने देखा है सात ही जीत पाते हैं ये, 70 में मात्र 7 भी नहीं जीत पाते कई बार, तो ये भी तो हाल है विधानसभा में।
तो जीरो का फायदा ही क्या है, सात आठ
आप आ, आप तो एक भी नहीं जीत पाते हैं।
ठीक है, हम, हम नहीं जीतते, इसको स्वीकारते हैं। आने वाले समय में हम उस लड़ाई को भी आगे बढ़ाएंगे।
किशोर जी ऐसा है, उन्होंने कहा कि गुजरात जीत के दिखाएंगे। लोकसभा के चुनाव से पहले उन्होंने कहा था कि सरकार बना करके दिखाएंगे। निन्यानवे पर सिमट गए। जैसा अभी प्रताप जी ने बताया था या अनिल जी ने, निन्यानवे कितने में से? 543 में से निन्यानवे, अट्ठारह परसेंट। धीरे धीरे अगर आप उठा करके देखें, 2014 के चुनाव में इनके पास 44 सीट थी, उसके बाद इनकी थोड़ी सी बढ़ी इक्यावन हो गई, अब इनकी निन्यानवे हो गई। अगर ये रफ्तार इनकी रही तो इनकी सरकार बनने में अभी कम से कम 4 लोकसभा चुनाव के बाद इनका नंबर आने वाला है।
कह रहे हैं कि राहुल और अखिलेश दनादन द्वंद्व करेंगे, कुछ दिन रुक जाओ, आपस में ही द्वंद्व करते दिखेंगे, चि-, चिंता मत करो। जिस सिस्टम को कोसते हैं फायदा भी उसी से ले लेते हैं। अगर ईवीएम पे भरोसा नहीं है तो आप लोग इस्तीफा क्यों नहीं दे देते हैं?
वाह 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 वाह।
बहुत अच्छे।
इस्तीफा क्यों नहीं दे देते हैं? पहली बार पहली बार एलओपी बने हैं, लीडर ऑफ ऑपोजिशन, पहली बार एलओपी बने हैं। कहीं पद के मद में हद क्रॉस ना हो जाए, बॉस बनने के चक्कर में इज्जत का लॉस ना हो जाए,
बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, वाह,
वाह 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 वाह,
इज्जत का लॉस ना हो जाए। आप लोग सदन में चू कित कित करेंगे, वेल में आकर मर्यादा तोड़ेंगे।
क्या बहुत अच्छे।
ये बताइए कि पीठ दिखा के भागने की आदत कब छोड़ेंगे,
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे भाई वनीत, बहुत
क्या बात है, वाह वाह विनीत वाह,
कब छोड़ेंगे? थोड़ी सी सीटें ही तो बढ़ी हैं। अपना राज नहीं समझना चाहिए। अगर हाथ बटेर लग भी जाए तो खुद को निशानेबाज नहीं समझना चाहिए,
भाई वाह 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 वाह
भाई वाह, अच्छा है,
निशानेबाज नहीं समझना चाहिए।
भैया बहुत अच्छी पंक्ति लाए हो।
जनता ने मौका दिया है, शोर मचा के उसे मत गंवाइए। जिस पद पर बैठे हैं ईमानदारी से उसकी जिम्मेदारी निभाइए।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
बहुत बहुत धन्यवाद।
भाई बहुत अच्छा संदेश।
भाई।
तो प्रवीण जी, पाँच साल से थोड़े मुश्किल चलेंगे क्या ऐसे जैसा हो रहा है अभी?
तो कोई मुश्किल नहीं चलेंगे। नरेंद्र मोदी जी की सरकार है और पिछली दस साल की तरीके से ये साल भी पाँच साल बहुत बढ़िया चलने वाले हैं। भारत को हम तीसरी अर्थ
ये उम्मीद है आपकी, भरोसा है
भरोसा है, उम्मीद का मतलब ही नहीं है, यहाँ तो भरोसे का खेल है। उम्मीद पे तो दुनिया उधर टिकी हुई है, क्योंकि जब ये तीसरी बार ऐसा हो गया, उम्मीद है, आगे फिर उम्मीद है। देश ने प्रधानमंत्री जी की सरकार मोदी जी की देखी है, पाँच साल सरकार बहुत अच्छा काम करेगी। लोगों के आ, सरकार का जो मैं अगर दो लाइनों में उसको समर्पित कर दूं कि किसी की आंख में आंसू ना हो और हर चेहरे पे मुस्कान हो, ये हमारी सरकार का मैंडेट है। देश बहुत बड़ा है, विषय आएंगे भी और उन विषयों के साथ कड़ाई से निपटा भी जाएगा। मैं केवल आपके माध्यम से हमारे विपक्ष के मित्रों को ये कहना चाहता हूँ, संसद में जनता ने चुन के भेजा है चर्चा करने के लिए, शोर न मचाने के लिए और पीठ दिखाने के लिए नहीं। बेहतर होगा कि हम सब लोग, आप भी और हम भी, सारे लोग राजनीति के लिए संसद से बाहर बहुत बड़ी जगह पड़ी है, हम वहाँ राजनीति करेंगे। संसद के अंदर लोगों की समस्याओं को सुलझाएं, एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप ना लगाएं। मैं केवल यही निवेदन कर सकता हूं।
कि इनके इनके पाँच साल की बात कर रहे थे ना हम, कि इनके पाँच साल कैसे चलेंगे, तो आपने तो अभय मुद्रा दिखा दी। अब ये तो प्रवीण है, आप अभय से अजय कब होंगे?
बहुत देखिए देखिए जिस दिन जिस दिन इस देश में देश में जिस दिन अभय मुद्रा के तहत डरो नहीं और डराओ नहीं की जो परंपरा है, उस परंपरा को निभाते हुए जाति और धर्म से ऊपर उठ करके हम इस देश में लोगों के मुद्दों पर बात करेंगे। जो पहले पाँच साल पाँच साल जो चली वो सबने देखी कैसे चली, इस पाँच साल में कैसे चलने वाली है उसके भी शुरुआत हम सबने देख ली। पंद्रह दिनों के अंदर पंद्रह ऐसे कांड हुए हैं, चाहे वो NEET paper, UGC paper, CISR paper, ये सारे घोटाले। उसके अलावा जिस तरह से जो ये पुल का घोटाला हुआ है, सब अभी आपके कवियों ने बताया, जिस तरह लगातार आतंकवादी घटनाएं हो रही हैं, जिस तरह से मणिपुर के मुद्दों पर जिस तरह से चर्चा न हो और उसके सांसदों को वहाँ बात न रखने दी जाए, यदि ये है तो निश्चित तौर पे आने वाला समय अजय का ही समय होगा।
मैं सिर्फ एक एक प्रश्न कर रहा हूँ। जिस समय प्रधानमंत्री जी बोल रहे थे पूरा देश देख रहा था और आप लोग लगातार वहां पे जैसे कबायली हुड़दंग करते हैं ना, इस तरीके से कर रहे थे।
सुनिए ना, सुनिए ना, नहीं नहीं, हाँ बहुत अच्छा कवि जी, आप बहुत अच्छी बात कहा आपने।
आप कौन से लोकतंत्र की बात कर रहे हैं?
आपको भी आपको भी यदि ठीक नहीं लगा तो यही हाल मणिपुर के लोगों को भी ठीक नहीं लगा होगा जब उनके मुद्दों पर बात करने के लिए प्रधानमंत्री जी ने स्पेशल रिमोट से स्पीकर को कहा कि बंद करो। उनको ठीक नहीं लगा होगा जब नीट वाले को नीट वाले की बातों पर चर्चा नहीं करने दिया होगा। उनको ठीक नहीं लगा होगा जब जिस तरह से आतंकवादी हमला
असल में क्या है, मैं आपको बताऊं, असल में प्रॉब्लम क्या है, जब आप एक प्लान स्ट्रेटजी बना करके आओगे कि हमें नहीं बोलने देना, स्पीकर साहब ने बार बार कहा, स्पष्ट किया कि भाई ये माइक कोई मेरे
नहीं बोलने देना।
आसन पे नहीं होता।
हाथ में कुछ नहीं है। और उन्होंने जब जब के, के सुरेश, वो इन्हीं के आदमी है, उन्होंने पूछा के सुरेश जी आप भी तो बैठते हो यहाँ पर, आप बताओ कि क्या कर सकता है। के सुरेश ने कहा नहीं कोई नहीं कर सकता। उसके बाद भी इनकी एक ही बात अटकी है, से मैं बता दूं आपको, इस वहाँ पर जो व्यवस्था है, और ये पुराने सदन में भी थी जो स्पीकर साहब ने बताया कि जिसका नाम पुकारा जाएगा उसका माइक ऑटोमेटिकली ऑन होता है और बाकियों का माइक अपने आप बंद हो जाता है।